Hello everyone, कैसे हो? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Study With Abhishek। इस वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि इंडियन Navy AMR अप्रैल 2022 बैच और Indian Navy AA and SSR वो 17 नंबर और 33 नंबर ही जाएगी। अब ये 17 नंबर और 33 नंबर क्या है तो बता देता हूँ। 17 नंबर एएमआर की पासिंग कट ऑफ गई है, यानी पासिंग मार्क्स जो है शो हो रहा है, आप लॉग इन कर रहे हो तो वो एएमआर की 17 नंबर सभी स्टेट्स के लिए और SSR AA की 33 नंबर। तो क्या यही रहने वाली है फाइनल कट ऑफ भी, उस चीज़ के बारे में भी बात करेंगे और जो भी आपके डाउट्स हैं वो क्लियर कर दूंगा इस वीडियो में विद प्रूफ। किस चीज़ के साथ? विद प्रूफ क्लियर करूंगा सभी चीज़ें, ठीक है। शुरू करते हैं और बात करते हैं इन सभी चीज़ों के ऊपर, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है जो आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ। साथ ही साथ आपको ये भी बता दूं कि हर एक न्यूज़ अपडेट सबसे जल्दी जल्दी पाने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना और साथ ही साथ चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन चेक जरूर कर लेना, उसके बाद बात करते हैं। दोस्तों, अगर आप 2022 में एनडीए एग्जाम क्रैक करना चाहते हो तो अनअकैडमी आपके लिए बेस्ट है। अनअकैडमी की ओर से अजया नाम की एनडीए की बैच कोर्स 22 दिसंबर को लॉन्च हो रही है, जो कि 30 मार्च तक चलेगी। कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी। एडुकेटर्स आपकी स्क्रीन पर हैं, वो क्या पढ़ाएंगे वो भी आपकी स्क्रीन पर है, तो आप इसके लिए एनरोल कर सकते हो। अगर आप 12 महीने के अभी सब्सक्रिप्शन लोगे तो आपके लिए बम्पर ऑफर भी है। वो ऑफर क्या है, अगर आप 12 महीने का सब्सक्रिप्शन एनडीए का लेते हो तो आपको 12 महीने की एसएसबी की PLUS Subscription फ्री दी जाएगी। साथ ही साथ आइकॉनिक के भी अगर आप लेना चाहते हो तो आइकॉनिक पे भी 12 महीने की एसएसबी सब्सक्रिप्शन फ्री दी जाएगी। ये ऑफर जो है 21 दिसंबर से लेकर 23 दिसंबर के बीच में लेने वाले कैंडिडेट्स को ही मिलेगी। आगे अगर बात करें ब्रह्मपुत्रा नेवी की डिटेल्ड बैच कोर्स 2022 के लिए 22 दिसंबर को यह भी शुरू हो रही है, तो इसमें अगर आप नेवी की तैयारी करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं इसे। साथ ही साथ अग्निपथ एयरफोर्स वाई ग्रुप के लिए डेट 15 दिसंबर, 15 दिसंबर से ये लाइव हो चुकी है, इसमें भी आप इनरोल कर सकते हो एयरफोर्स वाई ग्रुप की तैयारी के लिए। आगे अगर बात करें एनडीए आइकॉनिक क्या है भाई, आइकॉनिक में आपको प्रायोरिटी दी जाती है रेज हैंड फीचर में और आस्क का डाउट फीचर में, और जितने भी प्लस के बेनिफिट्स होते हैं वो भी आपको दिए जाते हैं। अगर आप प्लस का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपकी प्राइसिंग ये होगी, ड्यूरेशन भी इधर दिया गया है, और अगर आप लेते हो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन तो आपकी प्राइसिंग इधर दी गई है। इनरोल करते टाइम अगर आप ABSTUDY10 code use करोगे, जो कि मेरा कोड है, तो आपको 10% की डिस्काउंट भी मिल जाएगी। इनरोल कैसे करना है, सबसे पहले अनअकैडमी लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर लेना, उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना, आपके सामने ये एक पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद कोई भी प्लान सेलेक्ट कर लेना जो आपको लेना है। उसके बाद यहां पे मेरा कोड डाल देना ABSTUDY10, डालते ही आपको 10% की डिस्काउंट मिल जाएगी। सेम वैसी ही चीज air force, navy, coast guard के लिए भी करनी है आपको, सिर्फ गोल अपना चेंज करना होगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। सभी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, जाओ और फायदा उठाओ। Let's crack it. तो अब सबसे पहले बात कर लेते हैं मेरिट लिस्ट की। तो ये एक कैंडिडेट ने ही भेजा है जो कि सिलेक्ट हो चुके हैं और जो मेरिट लिस्ट की वेट कर रहे हैं। Instructions to candidate, merit list will be declared by end of December 2021 for double SSR 1 2022 batch, Feb batch 2022 जो क्लियर करने के लिए लिखा गया है। उसके बाद and Feb 2022 for MR 1 2022, April twenty twenty two two batch. Okay, यहाँ पे क्या साफ साफ लिखा गया है कि end of December 2021 for double S S R. तो डबल एस एस आर की जो मेरिट लिस्ट होगी वो इस दिसंबर के लास्ट में आ जाएगी, एंड में आ जाएगी। और जो एम आर की मेरिट लिस्ट होगी वो फेब 2022 यानी कि फरवरी 2022 के एंड में आएगी। ये आप लोग ध्यान रखना, ये अप्रैल 2022 बैच के लिए। तो ऐसा नहीं है कि M R S S R double A तीनों के लिए मेरिट लिस्ट एक ही साथ आएगी, इसके अकॉर्डिंग जो है एम आर की मेरिट लिस्ट फरवरी के एंड में आएगी, ठीक है। अब यहाँ पे देख लो और भी चीज़ें लिखी गई हैं। If you have qualified written examination and PFT, wait for select list. If selected, all selected listed candidates will be required to download call letter from enrollment medical examination at INSL का। वो सारी चीज़ें जो दी गई हैं यहाँ पे, बाकी और भी डिटेल्स जो हैं वो दी गई हैं, जो कि मैं कभी और आपको बता दूंगा। अभी मुझे सिर्फ इतना बताना था कि दिसंबर के लास्ट में डबल एस एस आर की मेरिट लिस्ट आ रही है और फरवरी के एंड में आएगी एम आर की मेरिट लिस्ट। ये क्लियर हो गया। अब बात करते हैं जो मेन फंडा है और जो चीज़ के लिए आप लोग काफ़ी कंफ्यूज्ड हो, मुझे काफ़ी वीडियोज़ भी आपने सेंड की, वो है एम आर की जो कट ऑफ है, पासिंग कट ऑफ, वो कितनी है, सत्रह नंबर है ऑल इंडिया के लिए। और डबल एस एस आर की जो कट ऑफ है, पासिंग कट ऑफ, वो कितनी है, थर्टी थ्री है। भाई आपको क्लियरली बता देता हूँ, आपको ऐसा लगता है कि इतनी रह सकती है, किस तरीके से लगता है मुझे नहीं पता, क्योंकि कंपटीशन कम हुआ है, क्योंकि ऑफलाइन पेपर है, लेकिन भाई नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। और डबल ए की जो कट ऑफ होती है वो ऑल इंडिया लेवल पे जाती है, एसएसआर की नहीं, इस तरीके से जाती है। जो पिछली बार गई थी उसके अकॉर्डिंग अब आपको मैं प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ, क्योंकि वैसे तो आपको समझ में आएगा नहीं और समझ भी आ जाएगा तो यकीन शायद ना हो आपको। अब मैं प्रूफ दिखाता हूँ पिछली बार वाला। तो ये जो है ये मैंने ढूंढ कर निकाला, मेरे फ़ोन में ही था, मैंने टेलीग्राम पर भी डाल रखा था, ये मैं टेलीग्राम पे फिर से डाल दूंगा, ठीक है। यहाँ पे देखो ये क्या है, आप देख सकते हो M R S S R double A के लिए ही है, लेकिन सिर्फ ये एम आर सिर्फ हाइजीनिस्ट और स्टीवर्ड का ही मिला मुझे, लेकिन इससे आपका क्लियर हो जाएगा डाउट। ये है दस दो हज़ार इक्कीस बैच दिखाई दे रहा है, यहाँ से देखो ये पूरा सिलेक्टेड है, दिख रहा है ना। अब इधर देखो, सबसे पहले ऊपर देखो, यहाँ देखोगे आप तो स्टेटस में merit list selected, written exam result pass, physical status qualified, ठीक है, ऐसा ही लिख कर आएगा जब आपका आएगा तो, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़े तो ये ओवरऑल पासिंग मार्क्स देखो सत्रह नंबर दिखाई पड़ा क्या, तो ये ओवरऑल पासिंग मार्क्स सत्रह नंबर उसी टाइम से है। पहली चीज़ तो क्लियर हो गई। अब थोड़ा और नीचे जाते हैं, एमआर के लिए देखो, सेलर एमआर के लिए थर्टी नाइन नंबर गया था marks cut off, sailor MR steward के लिए thirty eight, sailor MR hygienist के लिए थर्टी सिक्स, ठीक है। अब थोड़ा और नीचे चलते हैं, ये देख सकते हो इनका जो मार्क्स था वो कितना था, थर्टी सिक्स था। That means कि ये सेलर एमआर हाइजीनिस्ट में सिलेक्ट हो गए। ये यहाँ पे हो गया। अब और भी आपको दिखा देता हूँ, ये एक और है, यहाँ पे देखो ओवरऑल पासिंग मार्क्स कितना है दिख रहा होगा आपको, ये एमआर का ही है, 17 है। सेलर एमआर के लिए कट ऑफ देखो इनके स्टेट की, एमआर के लिए कट ऑफ गई है 27 नंबर, ठीक है। सेलर एमआर स्टीवर्ड के लिए देखो, सेफ के लिए ये बोल रहा था मैं, सेफ के लिए 27 नंबर, स्टीवर्ड के लिए 28 नंबर और हाइजीनिस्ट के लिए 26 नंबर। इनके मार्क्स कितने थे, 25 थे। इधर ऊपर आते हैं हम, ये देखो यहाँ पे क्या लिख-, क्या लिखा गया है, यहाँ पे लिखा गया है रिटन एग्जाम रिजल्ट फेल, और यहाँ पे स्टेटस क्या है, रिजेक्टेड इन मेरिट लिस्ट। दिख गया आपको, और भी होंगे शायद मेरे पास, देखता हूँ। हाँ यहाँ पे देखो ये भी सेम है, वही है, और है नहीं, I think नहीं है। यहाँ से देख सकते हो। अब इसका देखोगे ये स्टेट हायर परसेंटेज वालों का था और हायर कट ऑफ वालों का भी था, क्योंकि देख सकते हो इनके स्टेट की जो कट ऑफ गई है सेफ के लिए 39, स्टीवर्ड के लिए 38 और हाइजीनिस्ट के लिए 38। सेम ये चीज़ होने वाली है आपके साथ भी। तो आपके स्टेट की जो कट ऑफ लगेगी, स्टेट की तो कट ऑफ लगेगी, उस स्टेट में जो है अलग अलग कैटेगरी की लगेगी, यानी कि एसएसआर नहीं है, अगर आपका एमआर है तो एमआर में सेफ की अलग लगेगी, स्टीवर्ड की अलग लगेगी और हाइजीनिस्ट की अलग। अगर एसएसआर होगा तो एसएसआर में एक स्टेट वाइज कट ऑफ लगेगी, यानी स्टेट में मान लो कि 38 है और आपके 39 मार्क्स हैं या थर्टी, 38 मार्क्स हैं, तो आप एसएसआर में जाओगे। और डबल ए की जो कट ऑफ होती है वो ऑल इंडिया लेवल पे होती है, तो वो एक ही कट ऑफ लगेगी, जैसे 50 मार्क्स हैं और डबल ए में अगर आपको जाना है तो 50 मार्क्स होना चाहिए या उससे ज़्यादा होना चाहिए, अदरवाइज आप एसएसआर में तो सिलेक्ट हो जाओगे अगर दोनों के लिए अप्लाई किया है तो, ठीक है। तो ये इस तरीके से च-, रहने वाली है चीज़ें, तो वैसी कोई डिलेमा क्रिएट मत करो या उसमें मत रहो कि आपको कैसे भी सिलेक्ट कर लेंगे, यानी कि 17 नंबर है तो आपका सिलेक्शन हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। आपका सिलेक्शन तभी होगा जब आप अपने स्टेट की कट ऑफ क्लियर करोगे एम आर एस एस आर के लिए, और, अ, अगर आप डबल ए के लिए जाना चाहते हो तो ऑल इंडिया लेवल पे जो कट ऑफ बनेगी वो क्लियर करोगे तो। तो ये क्लियर हो गया, होप कि क्लियर हो गया होगा। और कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलता हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। Thank you so much everyone, take care.